नमस्कार फ्रेंड्स, आज के वीडियो में बात करने वाला हूं जिस प्रोजेक्ट के बारे में, वो प्रोजेक्ट है
AGARWAL FLORENCE। AGARWAL GROUP developer हैं। इन्होंने कांदिवली, मलाड, GOREGAON में काफ़ी सारा काम किया है। अच्छे हाई राइज टावर बनाया है, ऑन टाइम पोजीशन दिया है इन्होंने। सारे कस्टमर काफ़ी इनसे हैप्पी हैप्पी हैं। आज AGARWAL FLORENCE का जो मैं बात कर रहा हूँ ना, ये GOREGAON वेस्ट में बन रहा है। आज जानेंगे AGARWAL FLORENCE के बारे में।
मैं BIKASH BARNWAL, channel partner of builder, एक बार फिर से आपका हार्दिक अभिनंदन करता हूं हमारे इस YouTube channel PROPERTY PLAZA BIKASH BARNWAL में।
2 एंड 3 BHK की प्रॉपर्टी है ये। और इस तरह का पहले तो मैं आपको यहाँ का एनवायरनमेंट दिखाता हूँ किस टाइप का फ्लैट है। 3 BHK इन्होंने जो फ्लैट बनाया है पब्लिक को दिखाने के लिए, वो 3 BHK का प्रॉपर्टी है, किस टाइप का आने वाला है। 2 BHK आपको एक्चुअल बन के मिलेगा। तो पहले इनका फ्लैट का स्ट्रक्चर देखते हैं किस टाइप का है और यहाँ का माहौल देखते हैं कितना कंस्ट्रक्शन हुआ है, साइट देखते हैं। मैं सब लाइव आपको दिखाता हूँ। उसके बाद फिर मैं size, price, detail, configuration, location, connectivity, facilities की बात करूँगा। आइए देखते हैं ये प्रोजेक्ट किस टाइप का है, फ्लैट किस टाइप का है। दोस्तों ये AGARWAL FLORENCE का साइट जो काम चल रहा है वो मैं बता रहा हूँ। ये इसका सेल्स ऑफिस है और बहुत ही बढ़िया इसका एक्सेस दिया हुआ है। यहाँ से आपको मैं मेन रोड का एक्सेस बताऊँ तो सामने ही आपको मेन रोड का एक्सेस मिल रहा है, आप देख सकते हैं। और फुल स्विंग में काम चालू है इसका। ये इसका साइड है। अब आप एग्जैक्ट सब डिटेल जानने के लिए मुझे फ़ोन करें, डिस्क्रिप्शन में हमारा नंबर रहेगा। हाय दोस्तों, अभी मैं AGARWAL GROUP developer हैं और प्रोजेक्ट का नाम है AGARWAL FLORENCE। ये मैं इसमें 2 और 3 BHK दो टाइप की प्रॉपर्टी ये लेके आए हैं इस प्रोजेक्ट में। मैं अभी जो आपको दिखा रहा हूँ 3 BHK का प्रॉपर्टी इन्होंने बना के रेडी किया है कस्टमर को देखने के लिए। अभी क्या साइज़ है, प्राइस है, वो तो मैं आपको फ़ोन पे एक्सप्लेन करूँगा, क्योंकि अभी मैं वीडियो शूट कर रहा हूँ, इसके लिए मैं डाल नहीं सकता, बता नहीं सकता हूँ। और वैसे तो डिस्क्रिप्शन में डाल दूँगा मैं। पहले आप फ्लैट देख लें किस टाइप का है। ये आपको बालकनी का स्पेस जो दिख रहा है 3 से 4 फुट का, ये आपको आएगा। और यहाँ का हाइट काफ़ी बढ़िया है, आप देखें तो दोनों साइड आपको सर्विस प्लेटफॉर्म, गैस प्लेटफॉर्म मिल रहा है। स्टार्ट में फ्रिज का स्पेस मिल रहा है और प्रॉपर स्क्वायर में इन्होंने हॉल बनाया है। वास्तु इसका काफ़ी बढ़िया है, आप देखें तो हॉल से कनेक्टेड इसको किचन दिया हुआ है। बाकी अभी मैं आपको तीनों बेडरूम में लेके चलता हूँ। बेडरूम बिल्कुल सेपरेट सेपरेट किया हुआ है। ये इसका पैसेज है पूरा का पूरा। और पहले मैं आपको कॉमन, अ, वॉशरूम दिखाता हूँ कि कॉमन वॉशरूम किस टाइप का है इसका। ये इसका कॉमन वॉशरूम है। कॉमन वॉशरूम भी आप देख रहे हैं प्रॉपर स्पेस के साथ ये बना रहे हैं।
कॉमन वॉशरूम है। स्पेस आप देख लें। इसके बाद मैं आपको तीनों बेडरूम दिखाता हूँ। तीनों बेडरूम इन द सेंस दो मास्टर बेडरूम और एक कॉमन बेडरूम आएगा। ये मैं आपको इधर से ही राइट हैंड साइड से दिखाता हूँ। ये पहला इसका मास्टर बेडरूम है। प्रॉपर तीनों का साइज लगभग साढ़े नौ सौ स्क्वायर फुट के आसपास इसका कारपेट एरिया है थ्री बी एच के का। और ये गोरेगांव वेस्ट के ऐसे लोकेशन में है, यहाँ का डिमांड बहुत बढ़िया है। अगर आप इन्वेस्टमेंट के लिए भी लेते हैं ना तो भी अच्छा है, रहने के लिए लेते हैं तो, तो वेल एंड गुड। आप देखें यहाँ से रोड, मेन रोड की कनेक्टिविटी बिल्कुल मैं अभी दिखाऊंगा थोड़ा इसके बाद, फ्लैट दिखाने के बाद या नेक्स्ट वीडियो में वो देख लीजिएगा। ये इसका पूरा बेडरूम का स्पेस है, ये वार्डरोब का स्पेस है। अभी मैं आपको लेके चलता हूँ, दूसरा बेडरूम दिखाता हूँ। वैसे AGARWAL GROUP का बहुत बढ़िया अपने आप में नाम है, कहीं पे भी इन्होंने पब्लिक को हर जगह हैप्पी हैप्पी रख रखा है। कहीं भी कस्टमर इनके कोई कंप्लेन नहीं है कि कोई भी प्रोजेक्ट बनाते हैं तो कुछ भी ऐसी शिकायत नहीं है। हर एक प्रोजेक्ट इनका टाइटल क्लियर होता है, ऑन टाइम डिलीवरी होता है। अपने आप में एक रेप्यूटेड बिल्डर माने जाते हैं ये। ये आपने जैसे एंटर किया, आपको मास्टर बेडरूम का वॉशरूम मिलता है। इसके बाद फिर वार्डरोब और बेड यहाँ पे बना हुआ है। आप वार्डरोब और बेड देख के भी अंदाज़ा लगा सकते हैं कि छः बाई छः का बेड रखने के बाद भी एक प्रॉपर स्पेस आपको मिल जाता है। ये इसका वार्डरोब है और काफ़ी अच्छा स्पेस आपको दे रहे हैं ये। यार प्राइस तो मैं टेंटेटिवली डाल पाता हूँ क्योंकि एक्चुअल प्राइस बिल्डर की ओर से या डेवलपर की ओर से डालना ये है अलाउ नहीं है। तो एक्चुअल प्राइस में डील करने के लिए बॉटम प्राइस क्या है वो आपको हमें फ़ोन करें तो हम बता पाएंगे और आपको प्रॉपर प्राइस में भी दिला पाएंगे। ये इसका कॉमन बेडरूम है जिसमें अटैच्ड वॉशरूम नहीं है। Common bedroom in the sense attached washroom नहीं होता। बालकनी कंसेप्ट कोई भी उसमें नहीं दिया हुआ है। बालकनी, अ, सिर्फ देखें किचन में दिया हुआ है वॉशिंग मशीन के लिए। और ये पूरा का पूरा इसका फ्लैट का एलिवेशन है। वैसे तो मैं पीडीएफ में आपको बताऊंगा, जब मैं डिटेल बताऊंगा तभी। फ़िलहाल आप डिटेल जानना चाहते हैं तो डिस्क्रिप्शन में मेरा नंबर रहेगा, आप फ़ोन करिए, उसमें हम बता देंगे आपको कि क्या इसका प्राइजिंग, साइजिंग वगैरह है। ये इसका पूरा पैटर्न है 3 BHK का भी मैं बाहर लेके चल रहा हूँ, इसका मॉडल दिखा रहा हूँ क्या टाइप का है ये। तो हमने 3 BHK का प्रॉपर्टी देखा। अब ये आप देख रहे हैं एस बी रोड से कनेक्टेड है ये। ये पूरा का पूरा पैटर्न जो ये डेवलप कर रहे हैं। और ग्राउंड फ्लोर पे सारा एमिनिटीज़ दिया है इन्होंने, washing machine, swimming pool, club house, open gym. और ये जो दो टावर टाइप आप देख रहे हैं ये इसका पार्किंग टावर है। इसमें सेपरेट आपको ऑटोमेटिक पार्किंग टावर आने वाला है जहाँ पे ऑटोमेटिक गाड़ियाँ पार्क होती है। ये इसका बिल्डिंग का एलिवेशन है। और ये सामने इसमें जैन मंदिर का भी प्रोविज़न इन्होंने किया है, वो आप देख सकते हैं। और अगर कुछ डिटेल आपको जानना है तो हमें फ़ोन करें, डिस्क्रिप्शन में हमारा नंबर रहेगा।
अभी जो आपने AGARWAL FLORENCE का जो वीडियो मैंने दिखाया है आपको कि इनका एलिवेशन और फ्लैट का, इनका मैं कुछ प्रीवियस प्रोजेक्ट बता देता हूँ, जैसे Agarwal Meadows, Agarwal Glory, Agarwal Krishna Residency, Agarwal Gokul Solitaire, Agarwal Krishna Gardens. ये चार पांच प्रोजेक्ट मैंने बताया जो विरार, मुंबई में अलग अलग लोकेशन में इन्होंने डेवलपमेंट किया है। अब इस प्रोजेक्ट का मैं डिटेल आपको देता हूँ AGARWAL FLORENCE का, जो AGARWAL GROUP अपने आप में इनका एक अच्छा रेपुटेशन है, अच्छा नाम है जहाँ जहाँ पे भी इन्होंने काम किया है। तो लैंड एरिया इसका एक एकड़ का है, फ्री होल्ड लैंड है, ज़्यादातर ये फ्री होल्ड लैंड में ही काम करते हैं। 19 माले का बिल्डिंग है, नाइनटीन्थ स्टोरी टावर है, दो विंग की सोसाइटी है इसकी, हर एक फ्लोर पे चार फ्लैट, तीन हाई स्पीड लिफ्ट और एक स्टेयरकेस है। कार पार्किंग भी है ग्राउंड फ्लोर पे और कार पार्किंग डिपेंड करता है आपके ऊपर। रेसिडेंशियल इसका स्टार्ट हो रहा है सेकंड फ्लोर से, फर्स्ट फ्लोर इसका पार्किंग एरिया रहेगा और सीसी पूरे टावर का रिसीव्ड हो चुका है। एमिनिटीज इसका ग्राउंड फ्लोर पे और रूफ टॉप पे है, यानी छत पे है। रेरा में अगर इसका डिटेल, फ्लोर प्लानिंग और फ्लैट का कारपेट एरिया, लैंड एरिया, ये सब का डिटेल जानना चाहते हैं तो इनके रेरा के वेबसाइट पे जाके विजिट करें, जिसका रेरा का नंबर है इनका P five one eight triple zero three two nine one six. ये महारेरा के वेबसाइट का नंबर है। इस नंबर के थ्रू आप प्रोजेक्ट का सारा डिटेल रेरा के वेबसाइट पे देख सकते हैं। एक पर्सनली दोस्तों रिक्वेस्ट है आपसे कि कभी भी आप प्रॉपर्टी करोड़, दो करोड़, तीन करोड़ रुपया खर्चा करते हैं ना, एक बार आप महारेरा के वेबसाइट पे जाके जरूर देख लें प्रोजेक्ट रिलेटेड, आपको सारा कुछ डिटेल वहाँ पे मिल जाता है। उसके बाद आप फिर जाके इन्वेस्टमेंट करें जहाँ आपको प्रॉपर्टी लेना होता है। साथ ही साथ रेरा में इसका पोजीशन दिसंबर 2025 है, बट बिल्डर पोजीशन दिसंबर 2024 है। एक साल का बफर टाइम लेके ही चलते हैं हर एक डेवलपर, एक साल छः महीना, कोई कोई डेवलपर तो दो साल का बफर टाइम लेके चलते हैं कि अगर दो चार महीना आगे पीछे किसी नेचुरल एनवायरनमेंट हो, नेचुरल कुछ हो जाए उसके लिए आगे पीछे हो या लेबर का हो, तो अगर दो चार महीना आगे पीछे होता है तो रेरा में उनको पेनल्टी ना पे करना पड़े। इस वजह से साल छः महीने का एक्स्ट्रा परमिशन लेके चलते हैं। लेकिन आप ये समझ लें कि इसका मतलब ये नहीं है कि प्रोजेक्ट डिले होगा, क्योंकि इसका साफ वजह क्या है वो आपको छोटे से एक थर्टी सेकंड में एक्सप्लेन करता हूँ कि दोस्तों पहले क्या होता था ना कि प्रोजेक्ट जब बिल्डर बनाने जाते थे तो 500 फ्लैट का प्रोजेक्ट है तो 500 करोड़ रुपया उनको लेते थे पब्लिक से और प्रोजेक्ट बनाने के लिए। लेकिन होता कि ये पैसे जो था ना वो बिल्डर के अकाउंट में जाता था और उसी पैसे को वो दूसरा लैंड खरीद लेते थे या दूसरे प्रोजेक्ट बनाने में यूज़ कर लेते थे, जिसके वजह से पिछला जो प्रोजेक्ट के लिए आप पैसा दिए होते हैं वो प्रोजेक्ट अटक जाता था। लेकिन आज के डेट में ऐसा नहीं है, सिनेरियो पूरा बदल चुका है। आप जो पेमेंट देते हैं वो पूरा का पूरा पैसा चला जाता है रेरा के अकाउंट में, रेरा के एस्क्रो अकाउंट में, यानी गवर्नमेंट के अकाउंट में जाता है। बिल्डर जो आप पेमेंट करते हैं उसका मुश्किल से 25-30% ही यूज़ कर पाते हैं। तो इससे साफ जाहिर ये होता है ना कि जब बिल्डर प्रोजेक्ट के लिए पैसे लेते हैं तो जो उनका टाइमलाइन होता है डिलीवरी देने का, यानी पोजीशन देने का, उसके पहले ही वो टारगेट करते हैं कि हम पोजीशन दे दें, जिससे कि पूरा उनका पैसा उनके हाथ में आ जाए। जब तक वो पोजीशन उसका इशू नहीं करते हैं, ओसी लाते नहीं हैं, तब तक वो पेमेंट उनको मिलता नहीं है गवर्नमेंट के रेरा के एस्क्रो अकाउंट से। तो बेहतर होता है कि वो जल्द से जल्द पोजीशन देने का सोचते हैं। तो ये एक जो आज की जो हमारे गवर्नमेंट ने जो रेरा का एक्ट बनाया है, रेरा का नियम बनाया है, इससे एक बहुत बड़ा फ़ायदा हो रहा है बायर्स को कि इनके पैसे रिस्क पे नहीं जाते हैं, इनका पैसा प्रॉपर यूज़ होता है, अदरवाइज रेरा के एस्क्रो अकाउंट में रहता है, तो पूरा का पूरा सेफ रहे। अब आगे डिटेल बात करते हैं कि इसमें गार्डन व्यू फ्लैट है, सिटी व्यू भी फ्लैट है, लोकेलिटी ज़्यादातर इसमें हिंदू हैं। और एक बात और जानना चाहिए आपको किसी भी प्रोजेक्ट में प्रॉपर्टी खरीदने से पहले कि वो मल्टीपल बैंक से अप्रूव्ड हो, जैसे चार पांच बैंक जिसमें S B I, H D F C, Axis, L I C, I C I C I, ऐसा चार पांच जो मेन मेन बैंक अपने इंडिया में हैं, ये चार पांच बैंक से अप्रूव्ड हो तो समझ जाएं कि रेरा का बिल्डिंग का टाइटल बिल्कुल क्लियर है, प्रोजेक्ट का टाइटल क्लियर है। कॉन्फ़िगरेशन इसमें two and three B H K है, 2BHK और 3BHK है, दो अलग अलग साइज है। 2BHK का कारपेट एरिया साढ़े छः सौ यानी सिक्स फिफ्टी स्क्वायर फुट के आसपास है लगभग। इसका जो फ्लैट कॉस्ट है one point sixty two C R से लेके one point eighty two C R के बीच बीच में आएगा आपको। 3BHK का कारपेट एरिया 931 स्क्वायर फुट है और जिसका फ्लैट कॉस्ट दो करोड़ तीस लाख से लेकर दो करोड़ छप्पन लाख यानी two point thirty C R से लेकर two point fifty six C R. Two B H K one point sixty two C R to one point eighty two C R and three B H K two point thirty C R से two point fifty six C R तक आएगा। ये 3BHK में कार पार्किंग आपको ये साथ में दे रहे हैं। मैं आपको बिटवीन प्राइस इसलिए बता रहा हूँ कि मैं आपको बिल्डर का बॉटम प्राइस जो है वो मैं नहीं बता पाऊंगा आपको। ऑनलाइन यूट्यूब पे आप ऊपर दिए हुए नंबर पे हमें फ़ोन करें तब हम आपको एग्जैक्ट प्राइस बता पाएंगे, क्योंकि ये हमें अलाउ नहीं है दोस्तों। बिल्डर के पेरोल पे हम काम करते हैं, तो भले हम एज ए सी पी काम करते हैं लेकिन बिल्डर के पेरोल पर काम करते हैं, तो फाइनल प्राइस मैं आपको फ़ोन पे दे पाऊंगा, उस पर आप हमें फ़ोन करें। साथ ही साथ इसमें आपको रजिस्ट्रेशन स्टैम्प ड्यूटी वगैरह जो है वो आपको अलग से लगेगा। एम्यूनिटीज़ इसमें swimming pool, gymnasium, Landscape garden, kids play area, senior citizen area, ये सब मैंने पाँच छः आपको मेन मेन एमिनिटीज़ बताया। एमिनिटीज़ इसमें काफ़ी सारे हैं, लेकिन पाँच छः जो मेन है वो बताया मैंने। कनेक्टिविटी आप समझ लें, अगर यहाँ पे आप प्रॉपर्टी परचेस कर रहे हैं, इन्वेस्टमेंट कर रहे हैं, तो ये आपको जानना बहुत ज़रूरी हो जाता है। यही एक वजह है जो आपको प्रॉपर्टी का क्या वैल्यू बनाता है वो आपको पता चलता है, जिसमें दो से दस मिनट के अंदर आप I B Patel school, Saint Thomas school, Lord Universal school, Ghanshyam Das Saraf college, Vivek college, Lifeline Medicare hospital, S R B hospital, UCO bank, bank of Baroda, Union Bank of India, Goregaon police station, B M C garden, Ambabai मंदिर, मस्जिद, church, general store, chemist, auto stand, vegetable market, super market, ये सब आप मुश्किल से पाँच से दस मिनट के अंदर रीच कर जाते हैं वॉकिंग डिस्टेंस पे। लगभग दस से तीस मिनट के अंदर आप Nagindas Khandwala college, Goregaon railway station, Aarey metro station, Dindoshi bus stop, link road, club, Iguana, Oberoi mall, Norbit mall, Infinity mall, Globals one zero one mall, Big Bazaar, Mind Space I T park, Madh Marve beach, Versova beach, Juhu beach, Andheri, international airport, domestic airport, Goregaon film city, ये सब दस से तीस मिनट के अंदर यानी आधे घंटे के अंदर ट्रैवलिंग डिस्टेंस से आप पहुँच जाते हैं।
कोई भी न्यू लॉन्चिंग प्रॉपर्टी या फिर अंडर कंस्ट्रक्शन प्रोजेक्ट में प्रॉपर्टी खरीदने से पहले कुछ इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन है वो आपको समझना जरूरी है, जो आप समझ लें पहले।
काफ़ी सारे लोग मेरे वीडियो देखने के बाद डायरेक्ट चले जाते हैं प्रॉपर्टी खरीदने के लिए बिल्डर के पास। उनको ऐसा लगता है कि उनका ब्रोकरेज बच जाएगा, सीपी का फीस बच जाएगा। आपको बता दें दोस्तों कि बिल्डर के पास इतना टाइम नहीं है कि वो डायरेक्ट बैठ के बेचे अपने प्रॉपर्टी को। किसी ना किसी को वो हायर करता ही है प्रॉपर्टी सेल करने के लिए। उनकी हाईली स्किल्ड सेल्स टीम होती है जो अच्छा खासा उनको एक अच्छा सैलरी लेती है और कमीशन भी साथ साथ लेती है। तो आप डायरेक्ट जब प्रॉपर्टी जाते हैं ना परचेस करने के लिए, तो एक उनके सेल्स टीम के मन से ये फियर निकल जाता है कि मैं इनको क्या प्राइस दूंगा, कोई बीच में आर्ग्यूमेंट करने वाला नहीं है, कोई कुछ बोलने वाला नहीं है। जो भी उनका कोटिंग प्राइस होता है, जो होर्डिंग बोर्डिंग लगता है, जो ऑनलाइन प्राइस वो रिवील करते हैं और जो वो प्राइस क्लोज करते हैं, इसमें एक अच्छा खासा अमाउंट का डिफरेंस होता है। तो आप एक बात ये जान के रखें कि जब आप सीपी के साथ जाते हैं ना प्रॉपर्टी परचेस करने के लिए, तो सीपी को पता होता है कि एक्चुअल वहाँ का प्राइस क्या है। तो इस सब्जेक्ट में आपको बहुत हेल्प करता है। पाँच पाँच दस दस लाख रुपया मैंने बचाया है कई बार कस्टमर को लाइव जब मैंने बुकिंग कराया है, तब देखा मैंने कि बगल वाले कस्टमर से जो प्राइस लिया गया और मेरे कस्टमर से जो मैंने प्राइस दिलवाया काफ़ी डिफरेंट था। और ये मैं आज का नहीं, करीबन दस से बारह साल का एक्सपीरियंस से आपको बता रहा हूँ दोस्तों। जब आप बिल्डर के पास डायरेक्टली चले जाते हैं और एक बार टैग हो जाते हैं ना, तो तीन से छः महीने के लिए टैग हो जाते हैं। बिल्डर का डेवलपर का कहना ये कि हमारे डायरेक्ट कस्टमर हैं, आप इंटरफेयर ना करें प्राइस के मामले में, डिस्काउंट के मामले में। एक बात याद रखें, कभी भी आप प्रॉपर्टी परचेस करने जाएं तो सीपी को फर्स्ट टाइम साथ में लेके जाएं। आपको ये पता ही नहीं है कि वहाँ पे एक बार आप टैग हो जाएंगे तो बाद में सीपी भी आपके लिए प्राइसिंग के लिए कुछ नहीं कर सकता है। दूसरा, आपको वहाँ पे डिस्काउंट क्या है, स्कीम क्या है, ऑफर क्या है, ये भी पता नहीं होता है। कभी कभी तो स्टाम्प ड्यूटी ऑफ रहता है और आपसे ले लिया जाता है, आपको मालूम ही नहीं है तो इसका स्टाम्प ड्यूटी दस लाख रुपए आपको पे करना है। कभी कभी prefer location charge PLC off रहता है, कभी कभी फ्लोराइज ऑफ रहता है। ये सब अगर आपको पता ना हो ना तो सीधा सीधा तीन लाख, पांच लाख, दस लाख रुपया इस चीज के नाम पे ले लिया जाता है। इसमें भी सीपी आपको हेल्प करते हैं। एक प्रोफेशनल जो लोग होते हैं ना, वो प्रोफेशनल्स की कीमत
प्रॉपर जानते हैं। जो लोग जीवन में कभी कभार 10 साल 20 साल 5 साल में प्रॉपर्टी खरीदते हैं, उन्हें पता नहीं होता है कि क्या एक्चुअल गेम होता है। लेकिन जो लोग हमेशा दो साल, तीन साल में इन्वेस्टमेंट करते रहते हैं, प्रॉपर्टी में ट्रेडिंग करते रहते हैं, उनको पता होता है कि सीपी या फिर डीलर को ले जाने में क्या फ़ायदा है। उन्हें पता होता है कि क्या यहाँ पे डिमांड सप्लाई होगा, मल्टीपल ऑप्शन देखने को मिलेगा, क्या सस्ता क्या महँगा समझ में आएगा। एक प्रोफेशनल के साथ काम करने के बाद आप सही तरीके से समझ पाते हैं कि उस काम को कैसे अंजाम देना है। इन्वेस्टर को देखेंगे तो हमेशा वो किसी न किसी को साथ में लेके, भले उनके पास प्रॉपर्टी का नॉलेज डायरेक्टली उन्होंने कहीं से लिया हो, ऑनलाइन लिया हो, ऑफलाइन लिया हो, किसी के रेफरेंस से लिया हो, लेकिन वो अपने किसी ऐसे पर्सन को साथ में जरूर लेके जाते हैं जिन्हें पता होता है उस प्रॉपर्टी के एबीसीडी के बारे में कि क्या चल रहा है प्राइस, वहाँ का डिमांड सप्लाई क्या होगा, फ्यूचर में उस प्रॉपर्टी का प्राइसिंग कहाँ जाएगा और क्या होगा। दोस्तों किसी न किसी को साथ में जरूर लेके जाएं। आपके पहचान में जान में कोई नहीं हो तो आप हमें फ़ोन करें हमारे ऊपर दिए हुए नंबर पे, मैं और मेरी टीम आपको हेल्प करेंगे। क्योंकि हम लोग जिसको भी प्रमोट करते हैं इंटरनली जानते हैं वहाँ का बॉटम प्राइस क्या है, वहाँ का स्कीम डिस्काउंट ऑफर क्या है, क्या वहाँ डिमांड सप्लाई आएगा, प्राइस बढ़ेगा कि नहीं बढ़ेगा, ओवरऑल सब कुछ जानकारी रखने के बाद ही हम उसका प्रमोट करते हैं। तो आप ये बात जरूर समझ लें, किसी भी प्रॉपर्टी में बुकिंग करने जाएँ तो सीपी को जरूर साथ में लेके जाएँ।
आगे आप हमारा सर्विसेज समझ लें कि क्या क्या सर्विसेज के जरिए हम अपने कस्टमर्स को सस्ते में प्रॉपर्टी प्रोवाइड करते हैं, जैसे ऑक्शन की प्रॉपर्टी वगैरह, वो आप आगे सर्विसेज में समझ लें। होम लोन में भी हम डील करते हैं, होम लोन के रिलेटेड भी अगर कुछ काम है तो उसमें भी हम आपको पूरी मदद कर सकते हैं। सो दोस्तों प्रॉपर्टी के साथ साथ सर्विसेज समझ लें।
सर्विसेज में हम लोग प्रॉपर्टी के साथ साथ होम लोन का भी काम करते हैं। अगर आपको प्रॉपर्टी आप हमसे परचेस करते हैं तो होम लोन के लिए भी कहीं जाने की ज़रूरत नहीं है, आपको होम लोन भी हम पूरा करवा के देंगे, उसके लिए भी कोई एक्स्ट्रा चार्जेस नहीं है। हमारे पर्सन आपके डोर टू डोर सर्विस देंगे, डॉक्यूमेंटेशन लेके जाएंगे और पूरा आपका काम करके देंगे। आगे दोस्तों बताऊं, हम लोग new launching, new booking, resale और बैंक ऑक्शन की प्रॉपर्टी में भी डील करते हैं। कभी-कभी हमारे पास जो रीसेल में प्रॉपर्टी आती है, आप जैसे इस वीडियो को देख रहे हैं वैसे हजारों लाखों लोग हमारे इस वीडियो को देखते हैं। अगर उनको अर्जेंट में कुछ प्रॉपर्टी सेल करना रहता है किसी भी लोकेशन में तो हमें फ़ोन करते हैं कि विकास जी हमें ये प्रॉपर्टी सेल करना है, और अच्छा खासा प्रॉपर्टी आप देखें तो बीस बीस तीस तीस लाख रुपए, दस दस लाख रुपए डिस्काउंट में वो मार्केट से सेल करते हैं, क्योंकि उन्हें पता होता है कि अगर अर्जेंट में बेचना है तो मुझे भाव कम करके बेचना पड़ेगा। और ऐसे मैंने कई लोगों को बेनिफिट करवाया है। गए महीने भी चार पांच प्रॉपर्टी हमने रीसेल में बेचा है जो दस दस लाख रुपए कम भाव में बेचा है। ऐसे जो अर्जेंट सेल की प्रॉपर्टी होती है मैं हमेशा अपने यूट्यूब चैनल पर डालता रहता हूँ। साथ ही साथ जो बैंक ऑक्शन की प्रॉपर्टी आती है वो भी थर्टी फोर्टी परसेंट डिस्काउंट पे प्रॉपर्टी आती है जो मैं अपने चैनल पे डालता रहता हूँ। बैंक ऑक्शन करती है, कोई कोई जो ई एम आई नहीं पे कर पाते हैं उनका फ्लैट या प्रॉपर्टी उनकी ऑक्शन में चली जाती है तो वो सीधे सीधे चालीस से पचास टक्के डिस्काउंट में मिल जाता है। और दूसरी जो हमारे पास लॉन्चिंग की प्रॉपर्टी आती है, बिल्डर को जब स्टार्टिंग बेस खड़ा करना होता है और लॉन्च करते हैं प्रॉपर्टी तो कभी-कभी रजिस्ट्रेशन स्टाम्प ड्यूटी डिस्काउंट होता है, कभी पीएलसी डिस्काउंट होता है, कभी फ्लोर राइज डिस्काउंट होता है। ये सब जो डिस्काउंट वाली और फायदे वाली प्रॉपर्टी होती है मैं हमेशा अपने channel property plaza Vikas Barnwal पे डालता रहता हूं। आपसे रिक्वेस्ट है दोस्तों, आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन प्रेस कर लें कि जब भी मैं ऐसी कोई प्रॉपर्टी डालूं, फायदे वाली डिस्काउंट वाली प्रॉपर्टी डालूं, तो सबसे पहले उसका आपको इन्फॉर्मेशन मिल सके, उसकी आपको सूचना मिल सके और आप उसका जल्द से जल्द
बेनिफिट ले सकें दोस्तों। अगर आप यूट्यूब पे बहुत ज़्यादा एक्टिव नहीं हैं, अगर आप व्हाट्सअप से ज़्यादा फ्रेंडली हैं, व्हाट्सअप हमेशा यूज़ करते हैं, तो हमारा व्हाट्सअप नंबर है 9619871855। हमारा दूसरा नंबर है 8070807099। ये दोनों नंबर हमारा व्हाट्सअप पे है। आप आपके व्हाट्सअप नंबर से आपका नाम, आपका लोकेशन, आपका बजट हमें लिख के भेज दें। जब भी हमारे पास ऐसी कोई फ़ायदे वाली प्रॉपर्टी या फिर आपके बजट से रिलेटेड, आपके जो रिक्वायरमेंट से रिलेटेड जब प्रॉपर्टी आती है तो हम आपको शेयर भी करते रहेंगे। उससे बेनिफिट ये होगा कि आपको जल्द से जल्द वो आप इन्फॉर्मेशन देख पाएंगे और अगर आपके पास पेमेंट हो, इन्वेस्टमेंट करना हो, आपके काम की चीज़ हो, तो आप उसको परचेस करके उसका फ़ायदा भी ले पाएंगे दोस्तों। दोस्तों अगर ये वीडियो आपको इन्फॉर्मेटिव लगता है, फ़ायदेमंद लगता है, तो आप अपने फ्रेंड फैमिली से भी शेयर करें ताकि उन्हें भी अगर प्रॉपर्टी की नीड हो, परचेस करना हो और अगर उनके पास कोई आसपास में प्रॉपर उनकी टीम नहीं हो या कोई डीलर नहीं, कोई चैनल पार्टनर नहीं हो, तो हम उनको पूरी हेल्प करेंगे प्रॉपर्टी दिलाने में, स्टार्ट टू एंड पूरा डील करवाने में और क्लोज करने में। दोस्तों
आज के वीडियो में बस इतना ही। मिलूंगा नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट प्रॉपर्टी और प्रोजेक्ट के इन्फॉर्मेशन के साथ। तब तक के लिए नमस्कार दोस्तों।